देश में राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद एक बहुत बड़ा विवाद माना जाता है, जो दो प्रमुख समुदाय हिंदू मुस्लिम के बीच कहीं न कहीं दूरी का कारण बना हुआ है। लेकिन इसी बीच एक और समुदाय ने अयोध्या जमीन पर अपना दावा जताया है। अब बौद्ध समुदाय ने भी इस जमीन पर अपना दावा ठोक दिया है। सुप्रीम कोर्ट में बौद्ध समुदाय के कुछ लोगों ने याचिका लगाकर दावा किया है कि यह विवादित जमीन बौद्धों की है। यहाँ पर पहले एक बौद्ध स्थल था। कोर्ट में इस मामले में एक याचिका दायर की गई जिसमें दावा किया है कि अयोध्या विवादित स्थल पर मस्जिद से पहले बौद्ध स्तूप हुआ करता था, जो बौद्धों का प्रमुख आध्यात्मिक और धार्मिक केंद्र था। बाबर के सेनापति मीर बाकी ने इसे तोड़कर मस्जिद का निर्माण कराया था। विवादित स्थल पर भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग एएसआई द्वारा चार बार की जाने वाली खुदाई के आधार पर यह दावा किया है। बता दें कि इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच के आदेश पर अयोध्या में अंतिम खुदाई साल 2002 से 2003 में हुई थी। सुप्रीम कोर्ट में यह याचिका पिछले हफ्ते ही दायर की गई है। इसे संविधान के अनुच्छेद 32, अनुच्छेद 25, 26 और 29 के साथ के तहत एक दीवानी मामले के रूप में दर्ज किया गया है। याचिका में लिखा गया है कि इस खुदाई में बौद्धकालीन के कई अवशेष मिले थे, जिसे पुरातत्व विभाग ने अपनी थ्योरी में दाखिल नहीं किया। इस जानकारी को छुपाया गया है।